हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel PYQ with Pankaj पे। ये आज हिंदुस्तान का खबर है, जिन बिहार पुलिस की तैयारी करने वाले दोस्त का पिछले में मेरिट नहीं बना, पिछली बार दो दो बार बहाली आया, या फिर जो बहुत दिनों से इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव ने क्या कहा है, आइए पूरा विस्तार से देखते हैं। मुख्यमंत्री उप मुख्यमंत्री ने दस हज़ार चार सौ उनचास पुलिसकर्मी को नियुक्ति पत्र दिया। बिहार में पुलिस में स्वीकृति चौवालीस हज़ार पदों पर बहाली जल्द होगी। पूरा पढ़ते हैं। पटना में हिंदुस्तान ब्यूरो में आज छपा है कि मतलब मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बुधवार को घोषणा की कि बिहार पुलिस में स्वीकृत इतना हज़ार पद, इससे लेकर अच्छी कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। उन्होंने कहा कि शुरू से ही पुलिसकर्मियों की संख्या बढ़ाने पर हमारा जोर था। पहले राज्य में सिर्फ बयालीस हज़ार चार सौ इक्यासी पुलिसकर्मी थे। वर्ष 2010 में प्रति एक लाख की आबादी पर 115 पुलिस राष्ट्रीय स्तर पर थे, जिसके अनुसार बिहार में एक लाख बावन हज़ार दो सौ बत्तीस और पुलिसकर्मियों की जरूरत थी, जिनमें एक लाख आठ हज़ार से अधिक की नियुक्ति हो गई है। मुख्यमंत्री बुधवार को गांधी मैदान में नवनियुक्त दस हज़ार चार सौ उनचास कर्मियों को नियुक्ति पत्र वितरण कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने नियुक्ति पत्र को सौंपा। मुख्यमंत्री ने ये भी कहा कि बिहार में प्रति एक लाख की आबादी पर 160 से 70 पुलिसकर्मियों की नियुक्ति हम लोग करेंगे। इसी के अनुसार आगे से भी तेजी से नियुक्ति करनी है। मुख्यमंत्री ने कहा, 2013 में हमने पुलिस सेवा में महिलाओं को 35% आरक्षण देने का कार्य किया, जिसका परिणाम है कि आज पुलिस में 25% महिलाएं सेवारत हैं। आज नियुक्ति पत्र मिलने के बाद पुलिस बल में 27 से 28% महिलाएं शामिल हो जाएगी। आज दस हज़ार चार सौ उनचास कर्मियों में से तीन हज़ार आठ सौ बावन महिलाओं को नियुक्ति पत्र मिला है, यानी दस हज़ार चार सौ उनचास जो कर्मी को बांटा गया है नियुक्ति पत्र, उसमें से तीन हज़ार आठ सौ बावन महिलाएं हैं। पटना के गांधी मैदान में बुधवार को पुलिसकर्मियों को नियुक्ति पत्र सौंपने के दौरान मुख्यमंत्री नीतीश कुमार, उप मुख्यमंत्री और तेजस्वी यादव, ये सब फोटो है उनका, और डीजीपी साहब भी हैं। नवनियुक्त पुलिस वालों से किया आह्वान। मुख्यमंत्री ने कभी-कभी आधी ट्रेनिंग लेने वाले पुलिसकर्मियों को भी काम में लगा दिया जाता है, इससे बचें। नवनियुक्त पुलिसकर्मियों से कहा कि आज आपने जो शपथ ली है उसे भूलिएगा मत, शराब का सेवन खुद नहीं करिएगा और न ही दूसरों को करने दीजिएगा। इससे समाज में काफ़ी बेहतरी आएगी और समाज में कुछ लोग गड़बड़ करने वाले होते हैं, 90% से अधिक लोग ठीक हैं, शेष 10% लोगों को भी ठीक करने का प्रयास करते रहना है। तो ये मतलब इसमें यही कहा गया है कि जो बहाली अभी चौवालीस हज़ार पद पे दिया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे बहाली इसमें खाली है और नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव साथ में है, वो तो पहले से ही जोर दे रहे हैं कि जितने भी विभाग में, चाहे कोई भी विभाग हो, दरोगा हो, पुलिस हो या फिर बिहार एसएससी का ट्वेल्थ इंटर स्तरीय भी आने वाला है, अभी ग्रेजुएशन स्तर का चल रहा था भर्ती, तो ये सभी का बहाली आने वाला है और हो सकता है कि अगले एक हफ्ता के अंदर में ये मतलब आ भी जाए, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। तो इसी खबर के साथ बने रहिए, धन्यवाद। लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें।